कोरोना वाइरस के कारण मार्च से देश में लॉकडाउन लागू था हाल ही में अनलॉक वन में कई चीजों को लेकर धील दी गई और मंदिर धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमती दी गई लेकिन बहुत सारी पाबंदियों के साथ मंदिरों में भक्तों को कुछ भी चीजे चूने की इजाज़त नहीं है प्रसाद नहीं मिलेगा और जादा भीड़ वाले कारिक्रम भी नहीं होंगे कोरोना संकट में सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए मध्यप्रदेश के मंद्सौर के पशुपतिनाथ मंदिर में एक शक्स ने मंदिरों में घंटियों को बजाने का एक तरीका धून निकाला जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है मंद्सौर के पशुपति मंदिर में सेंसर वाली घंटी बनाई गई यानि जो बिना छुए सिर्फ चेहरा दिखाने पर अपने आप बजनी लगती है मंद्सौर का ये पशुपति मंदिर शायद देश का पहला ऐसा मंदिर होगा जहां सेंसर की घंटिया बज रही है ये काम एक मुस्लिम शक्स के कारण संभव हो पाया है इस सेंसर वाली घंटी को देख कर भगत काफी खुश हुए है इसको बनाने वाले समात से वी नहरुखान ने सिर्फ ऐसा सोच कर सेंसर वाली घंटी बना दी कि अनलॉक वन में मजडिदों में आजान तो सुनाई देने लगी लेकिन मंदर में घंटी की अवाज नहीं गूंज रही है नारुखान के इस प्रयास की हर तरफ तारीफ हो रही है और हो सकता है कि जल्द ही ऐसी घंटियां बाकी मंदरों में भी देखने को मिल सकती है न्यूस डैस प्रयास